गाइस अगर मैं सच बोलूँ तो हमारे नर्सरी पे 90% कस्टमर ऐसे आते हैं जिनको permanent flowering plant की डिमांड रहती है। यानी कि इससे मैं अनुमान लगा सकता हूँ कि आप सबको permanent flowering plant की डिमांड रहती है। तो आज आपके लिए लाया हूँ पांच ऐसे flowering plant जो कि ट्रूली परमानेंट फ्लावर करते हैं। तो पहले नंबर पे आता है Tacoma का प्लांट। आपको हर एक प्लांट के बारे में बताऊंगा, थोड़ी केयरिंग भी देखेंगे, कैसे मेंटेन कर सकते हो, फर्टिलाइजर भी देख लेंगे। Tacoma का एक ऐसा प्लांट है जो कि परमानेंट फ्लावर करते हैं, ऑलमोस्ट कुछ टाइम के लिए गैप कर सकते हैं लेकिन परमानेंट इनको आते हैं। और ये आउटडोर का प्लांट है, इनको धूप चाहिए होता है। रीज़न ये है क्योंकि एक ही पेटल्स पे फूल जाते हैं और सेम पेटल्स पे नई नई कलियां रेडी हो जाती है। That's why ये permanent flowering plant में आ जाता है। अगर हम बोले कि फ्लावरिंग और मेंटेनेंस की, तो मेंटेनेंस आप आउटडोर में रखो, फ्लावर करते रहेंगे। मेंटेनेंस में अगर इसको कंपोस्टिंग करके लगाया जाए तो आराम से आ सकता है, लेकिन बिना फर्टिलाइज़र के भी ये फ्लावर कर सकता है, इतनी क्वालिटी है प्लांट में। बट अगर आप गोबर यूज़ करते हो, जैसे काउडंग अगर यूज़ करते हो, जैसे ये देखो नर्सरी वाले ने यूज़ किया हुआ है, जो बाई नर्सरी जो हम जहाँ बनता है वहाँ प्लांट, वहाँ के बता रहा हूँ, देखो काउडंग ऊपर ही रहता है, मतलब वो कंटिन्यूस डालते रहते हैं प्लांट में। इससे क्या होता है, मिट्टी की ताकत बढ़ती रहती है और प्लांट हमारा फ्लावर करता रहते हैं। flowering plant को सबसे ज़्यादा फर्टिलाइज़ की ज़रूरत पड़ती है, ये आपको दिमाग में रख के चलना पड़ेगा। अब हम लेते हैं नेक्स्ट प्लांट Ixora. इसके बारे में कौन नहीं जानता है गाइज। अभी ऑलमोस्ट जितना प्लांट दिखाऊंगा परमानेंट है, क्योंकि वजह एक ही है, क्योंकि सबके सेम पेटल्स पे फिर से फूल आते रहते हैं। Ixora का भी वैसा ही है रोल है, अभी ये पूरा फूल खिलेगा उसी पर से नई कलियां रेडी हो जाएगी। और ये भी सेम टू सेम वैसा ही है, आउटडोर में रखो। लेकिन एक इसमें बेनिफिट है कि अगर आप जैसे इंडोर रख लो, जैसे सेमी शेड में रख लो, तो इसमें फूल लग जाते हैं। इसका मेंटेनेंस ऑलमोस्ट सेम ही रहेगा, आप कंपोस्टिंग करो और इंडोर भी डाल लो, आराम से फ्लावर करेगा। एक प्लांट जो आप सबको पता है, ये हर एक हमारे कस्टमर को भी पता होता है, क्योंकि वो आते हैं और बोलते हैं सदाफुली दे दो, क्योंकि उनमें बारह महीने फूल आते हैं। तो इसको हम बहस नहीं करेंगे क्योंकि इसके बारे में सब जानता है, कस्टमर मांग के लेते हैं। लेकिन होता क्या है कि इसमें कलर्स की फरमाइश नहीं होती। बुशी बनाने का तरीका नर्सरी वाले का देखो, वो जस्ट जब प्लांट छोटा ही रहता है ना, तो छोटा में ही कट कर देते हैं। छोटा में थोड़ा सा हमको, आपको अगर आप घर पे उगाते हो तो आपको कट करने में डर लगता है, लेकिन नर्सरी वाले वहाँ कट करते हैं ताकि प्लांट जो है ब्रांचेज दे और प्लांट हमारा बुशी हो। आप किसी भी प्लांट को देखो ना, सबसे बड़ी बात इसमें कलर्स की वैरायटी होती है। इसको भी देखो, छोटा सा है, कितना बुशी है। तो रीज़न यही है कि छोटा लगा रहता है तभी इसको पिंच कर देते हैं और प्लांट हमारा तीन चार ब्रांच में बच्चे से ही निकलते हैं। उसके कारण क्या होता है, प्लांट हमारा देखने में बुशी लगता है। नेक्स्ट प्लांट हम लेते हैं Pentas.
Pentas भी सेम पेटल्स पे फ्लावर करते हैं, डेट्स वाई ये भी permanent flowering plant में आते हैं। ये भी आपको सेमी सेड तक सही है, इंडोर में रखो लेकिन फंगस लगने के चांस बन जाते हैं क्योंकि वाइट मिलीबग इसको अटैक करता है। इसके लिए आप बोल सकते हो कि अगर आप आउटडोर रख लो या सेमी सेड रख लो तो फ्लावर आएंगे। सेम प्रोसेस है, इसको भी फर्टिलाइज खाद की ज़रूरत नहीं है, नहीं दोगे तो भी आपको फूल देते रहेंगे। मैं आपको विथ रिजल्ट दिखाऊंगा कि कितना पुराना प्लांट हमारा पड़ा है और फूल लग रहे हैं। कहने का मतलब समझो तो हमने उस प्लांट को ऑलमोस्ट फेंक ही दिया है। ये भी प्लांट जो है हमारा ऑलमोस्ट जा ही चुका है, थोड़ी कलियां बन चुकी है, थोड़े कलर भी आपको मिल जाएंगे। ये देखो वाइट भी इसको आते हैं, बहुत कलर आते हैं, बोलो तो चार पांच कलर तो मिनिमम है कि आपको हर सिटी में मिल जाता है। आपके सिटी में कौन सा मिलता है वो कमेंट बॉक्स में डाल दो। ये देखो हमारा पुराना प्लांट पड़ा हुआ है, पूरी मिट्टी सूखी हुई है, पूरा ड्राई है और फ्लावर आ रहे हैं, नई कलियां भी बन रही है। मतलब हालत इतना पतला हो जाता है, हम केयर भी नहीं करते इनको, क्योंकि हर नर्सरी के पीछे छोटी सी नर्सरी होती है जहाँ प्लांट को हम ऐसे रखते हैं ट्रीटमेंट के लिए। यहाँ भी है देखो सूखा ब्रांच है, सूखी कलियाँ हैं, फिर भी एक दो कलियाँ आ जाती है इसमें। तो कितना अच्छा सा कलर था इसका, देख लो इस पर भी फूल आ चुके हैं। ओके, अब हम लेते हैं Ranjai का प्लांट। Ranjai भी permanent flowering plant में है, ये आप सबको जानना चाहिए क्योंकि सोसाइटी वाले इसको लगा कर रखते हैं। सबसे बड़ी बात, अभी तक हमने जितना प्लांट दिखाया है किसी में स्मेल नहीं था, लेकिन Ranjai में स्मेल है। अगर आपने अभी तक वीडियो देखा तो आपको एक इंसेंटिव हुआ कि ऐसे flowering plant जो परमानेंट हो और स्मेल आए, बड़ी खूबसूरत सी स्मेल आती है। मोगरा के जितना तो नहीं, मोगरा मोगरा से थोड़ा कम स्मेल आता है, लेकिन बड़ा ही शानदार सा फ्लावर आते हैं, छोटे छोटे ब्लूम आते हैं। इसकी अगर कटिंग टाइम पर किया जाए, जैसे सूखा हुआ ब्रांच, जैसे एक ब्रांच में फूल हो गया तो उसको फूल के वाले ब्रांच को कट करके हटा दो, तो इसमें प्लांट बुशी भी हो जाता है और हमारा जो है फूल भी खिलता रहता है। वैसे अगर आप कट ना करो तो ऑटोमेटिक वो ब्रांच ड्राई हो जाएंगे और दूसरी कली, दूसरे नया ब्रांच आएंगे और कली के साथ आएगा। फर्टिलाइज़र की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, आप दो ना दो। फर्टिलाइज करने से मतलब क्या होता है गाइस कि ज़्यादा आते हैं, एक्सपेक्टेशन ज़्यादा का होता है फ्लावर का, इसलिए। ओके, तो आज के इस video में इतना ही। आपका फेवरेट कौन सा है कमेंट बॉक्स में डाल दो।